नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे अपने YouTube channel PCMB digital Gurukul पर। देखिए बच्चों, आज हम कक्षा फोर रिमझिम पाठ पढ़ने जा रहे हैं सुनीता की पहिया कुर्सी के बारे में, जिसमें हम पहले भी पढ़ चुके हैं कि सुनीता एक आत्मनिर्भर बच्ची है। वह ठीक से चल नहीं पाती, लेकिन फिर भी वह अपना कार्य स्वयं करती है। तो देखिए, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल नहीं सब्सक्राइब करा हो दोस्तों, तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। बच्चों, क्या आप जानते हैं कि जब हम कुछ बोलते हैं या पढ़ते हैं तो बीच में कुछ समय के लिए रुकते हैं। लिखते समय भी ठहराव को दर्शाने के लिए विराम चिन्हों का प्रयोग किया जाता है, जैसे ये रहा। विराम का अर्थ है रुकना या ठहरना। अगर हम विराम का उचित प्रयोग न करें तो अर्थ का क्या हो जाएगा? अनर्थ। उदाहरण के लिए, रोको मत जाने दो, तो अगर मैंने गलत जगह लगा दिया तो रोकना नहीं है, उसको जाने देना है। दूसरा क्या है, रोको मत जाने दो, तो दोनों में क्या हो गया, पहले में रोक लो जाने मत दो, दूसरे का मतलब हो गया जाने दो। तो दोनों में देखिए इस छोटे से कोमा से विराम चिन्ह से कितना अंतर पड़ गया। क्या आपने देखा दोनों वाक्यों का अर्थ बदल गया छोटे से विराम चिन्ह से? तो इसका मतलब विराम चिन्ह का बहुत बड़ा महत्व होता है। जो चिन्ह बोलते या पढ़ते समय रुकने का संकेत देते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं बेटा? विराम चिन्ह कहते हैं। आइए सीखते हैं इन चिन्हों को कैसे दर्शाते हैं। पूर्ण विराम चिन्ह का प्रयोग वाक्य पूरा होने पर किया जाता है। जैसे मैं चौथी कक्षा में पढ़ता हूँ, पूरा हो गया। प्रश्नवाचक चिन्ह का प्रयोग लिखते समय वाक्य के अंत में किया जाता है। अल्प विराम का प्रयोग थोड़ी देर के लिए रुकना, जैसे कॉमा वाला, ठीक है, इसमें थोड़ा कम विराम दिया जाता है। विस्मय बोधक का प्रयोग दुख, आश्चर्य, खुशी आदि भावों को प्रकट करने के लिए किया जाता है, एक्सक्लेमेशन मार्क। अब देखो बेटा, नीचे जो है आपको कुछ चिन्ह दिए गए हैं। नीचे दिए गए विराम चिन्हों के सामने उनके आपको नाम लिखने हैं। तो देखिए सबसे पहले तो ये है, तो इसके सामने आप फर्स्ट है, तो फर्स्ट क्या है बेटा, ये ये तो पूर्ण विराम है, यहाँ पर आप क्या लिख देंगे। फिर क्वेश्चन मार्क है तो ख लिख देंगे। ये घ है विस्मय बोधक, और ये है अल्प विराम ग। तो ये क ख ग घ यहाँ से एज इट इज लिख लेंगे हम। नीचे दिए गए वाक्यों में उपयुक्त विराम चिन्ह लगाकर इन्हें अपनी कॉपी में लिखें। इन वाक्यों में आपको क्या लगाना है बेटा, सिर्फ विराम चिन्ह लगाना है। सुनीता थोड़ी देर रुककर उन्हें रस्सी कूदते गेंद खेलते देखती रही। ठीक है, तो सुनीता थोड़ी देर रुककर उन्हें रस्सी कूदते देखती रही। ये सब लोग मेरी तरफ भला इस तरह क्यों देख रहे हैं? प्रश्नवाचक। तुम्हारे पास यह अजीब सी चीज क्या है? प्रश्नवाचक। अमित झट से सुनीता की पहिया कुर्सी के पीछे चढ़ गया। भाग कर क्या हो गया? चढ़ गया। ठीक है, तो ये बात हो गई अपने लिए, है ना, एक्सक्लेमेशन मार्क्स वाली बात हो गई।
ठीक है? उसके बाद सुनीता आजकल ऑनलाइन पढ़ाई कर रही है, अपने चाचा जी के पत्र द्वारा ऑनलाइन पढ़ाई का अनुभव बताना चाहती है। तो क्या आप उचित विराम चिन्हों से तथा नीचे लिखे शब्दों का प्रयोग करते हुए पत्र लिखने में सुनीता की मदद कर सकते हैं? आपसे यह पूछा गया है। तो आइए हम मदद करते हैं। देखो बेटा, पत्र हम कुछ इस तरीके से लिखेंगे। अपना पता, तारीख, आदरणीय मामा जी, प्रणाम। हम यहाँ कुशलतापूर्वक हैं, आशा है आप भी सकुशल होंगे। मामा जी, जब से कोरोना वायरस आया है, स्कूल की क्लासेज बंद हैं और मेरी क्लासेस ऑनलाइन तकनीक से चल रही हैं। हमें हर रोज़ हमारे व्हाट्सएप पर वर्कशीट भी मिलती हैं, जिससे हमें बहुत सारा ज्ञान व अनुभव मिलता है। कभी कभी मुझे मेरे दोस्तों व अध्यापकों की बहुत याद आती है। हमारे अध्यापक हमें बहुत अच्छे से पाठ्यक्रम पढ़ाते थे। अब तो लॉकडाउन भी समाप्त हो चुका है। मैं इंतज़ार कर रही हूँ कि कब यह महामारी समाप्त होगी, ताकि मैं फिर से बिना मास्क लगाए स्कूल व बाहर जा सकूँ। आशा करती हूँ आप भी सकुशल होंगे और आपसे जल्द मुलाकात होगी। आपका भतीजी या भतीजा बेटा अपना जो भी आप हैं, मेल फीमेल और नाम लिख दीजिएगा। तो बच्चों, इसी के साथ ये वर्कशीट समाप्त होती है। मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वर्कशीट समझ में आई होगी। जल्दी आप लोगों से दोबारा मुलाकात होगी। बच्चों, चैनल को जरूर सपोर्ट करें और इसे सब्सक्राइब करना न भूलें।